Hello friends, welcome to Shri Raj mathematical education and information hub. आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत किया जाता है SRM academy के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। आगे बढ़ने से पहले हम ये चेक कर लेते हैं कि हमारी रिकॉर्डिंग क्या अच्छे से स्टार्ट हो चुकी है। हाँ जी बिल्कुल, ऑडियो और वीडियो आप लोगों के साथ बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर अवेलेबल हो रही है। तो हमारा DU MSc mathematics के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन का हमारा फॉर्म जो है वो यहाँ पर आउट हो चुका है। DUET Delhi university entrance test 2022 for post graduation, जिसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमारे पास यहाँ पर आ चुकी है। तो आइए इसको समझते हैं कि किस तरीके से हम स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर अपने एग्जाम के फॉर्म को यहाँ पर फिल आउट कर सकते हैं और इसके सिलेबस क्या है और कितने क्वेश्चन हमारे पास प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं। हम अपने यहाँ पर सबसे पहले हम अपनी इस डेस्कटॉप पर यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पर हम सर्च करते हैं DU। जैसे ही हम लोगों ने इसको सर्च किया तो हमारे पास यहाँ पर DU का ऑफिशियल जो ये हमारी पोर्टल है, ऑफिशियल वेबसाइट है du.ac.in, इस पर हम लोग आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो एडमिशन 2022 एंड 23। जैसे ही हम इसको यहाँ पर क्लिक करते हैं तो हम एक नई वेबसाइट की तरफ यहाँ पर मूव ऑन करेंगे। हमारे पास ये आ चुकी है यहाँ पर एडमिशन 2022 एंड 23। यहाँ पर हमारे पास रजिस्ट्रेशन जो है अंडर ग्रेजुएशन के लिए भी और पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज के लिए भी हमारे एक्टिवेट हो चुके हैं। यहाँ पर आप लोगों को ये देख सकते हो कि हमारे पास रजिस्ट्रेशन इंफॉर्मेशन यहाँ पर आ चुकी है। आप लोग यहाँ पर अपने फॉर्म को यहाँ पर फिल आउट कर सकते हैं। चाहे आप यूजी के हों चाहे आप पीजी के हों, आप लोग अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। हम लोग पीजी के हैं तो हम लोगों ने यहाँ पर पीजी को क्लिक किया और यहाँ पर नीचे की तरफ को आप लोग देख सकते हो कि रजिस्ट्रेशन लिंक यहाँ पर आ चुका है। ये रहा नीचे की तरफ को। आप लोग अगर अंडर ग्रेजुएशन के हैं तो cuet.samarth.ac.in पर जाकर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं और अगर आप लोग पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए हैं तो pgadmission.uod.ac.in, इस बार DU के अपने पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। लेकिन हाँ, एग्जाम आप लोगों का नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ही लेने वाली है, लेकिन एडमिशन आप लोगों के जो भी पोर्टल पर यहाँ पर है, DU के अपने पोर्टल पर एडमिशन हो रही हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर pgadmission.uod.ac.in पर। तो आप लोग DU post graduation and post graduate admission 2022 की इस पोर्टल पर यहाँ पर आ जाएंगे। देख सकते हो ये आप लोगों के पास पोर्टल है, welcome to Delhi university post graduate admission 2022। अब आप लोगों ने अगर आप लोगों ने रजिस्टर कर लिया है तो आप लोग यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर फिल आउट करेंगे। अदरवाइज आप लोगों ने अगर रजिस्टर नहीं किया है तो आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। ये रहा आप लोगों के पास न्यू रजिस्ट्रेशन का कंसेप्ट, ये रहा। यहाँ पर मैं फिर से एरो दे रहा हूँ, यहाँ पर आप लोगों को जाना है और अपने आप को रजिस्टर करना है और इसकी फीस भी वही 300 रुपीज़ है जो लास्ट टाइम हुआ करती थी। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने दे रखी है फीस स्ट्रक्चर, यहाँ पर दे रखा है। एप्लीकेशन फीस जो नॉन रिफंडेबल है आप लोगों के लिए, जो UR मतलब अनरिजर्व कैटेगरी, OBC और EWS के लिए 750 रुपीज़ जो हैं वो यहाँ पर अवेलेबल हैं और ST SC PWD category के लिए 300 रुपीज़ जो हैं वो यहाँ पर अवेलेबल हैं। आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है जी, डन, क्लियर है। और आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर अपना न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के पास ये कुछ इस तरीके का मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं, प्रॉपर तरीके से आप लोगों को ये टूर यहाँ पर दिख रहा है कि किस तरीके से आप लोगों को फिल करना है। आप लोग अपना नेम यहाँ पर फिल करेंगे तो मैंने अपना नेम फिल कर दिया केशव, अपना डेट ऑफ बर्थ और अपनी पूरी डिटेल यहाँ पर फिल करनी है ध्यान से। जो भी आपकी डिटेल है, जो भी 10th और 12th की DMC पर अवेलेबल है, BSc की DMC पर अवेलेबल है, वही आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो ध्यान से आप लोग इसको फिल करिएगा और उसके बाद आप लोगों के पास एक मैसेज आ जाएगा जहां पर आपके लॉगिन डिटेल ईमेल एड्रेस पर भी भेजे जाएंगे और आपके मैसेज मतलब मोबाइल पर भी भेजे जाएंगे। ठीक है, डन। ये तो हुई हमारी पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर्स प्रोग्राम के लिए जो हमारा एडमिशन प्रोसेस है वो हमारा आ चुका है। आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जो है आप लोगों के पास 16 मई है। फिर से क्लियर कर दूं, 16 मई फॉर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए है ना, पीजी के लिए 16 मई है, 6 मई है ना आप लोगों के पास है यहाँ पर अंडर ग्रेजुएशन के लिए। तो ध्यान रखिएगा हमें 10 दिन एक्स्ट्रा यहाँ पर मिले हैं। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये हमारे पास है syllabus for MSc mathematics entrance examination. ये देख सकते हो पीछे, मेरे पीछे ये department of mathematics Delhi university का ऑफिशियल सिलेबस है एंट्रेंस एग्जाम के लिए। ये पूरा का पूरा सिलेबस हम लोग अपनी Android app SRM academy learning app पर अवेलेबल करवा रहे हैं। चाहे आप लोग रिकॉर्डेड बैच लीजिए, चाहे आप लोग लाइव बैच लीजिए, दोनों ही बैच आप लोगों के पास srmacademy.com पर अवेलेबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं थोड़ा सा सिलेबस को डिस्कशन यहाँ पर करना चाहता हूँ। सिलेबस एक बार हम लोग देख लेते हैं। वहाँ पर ये देखो, ये रियल एनालिसिस का टॉपिक है, एलिमेंट्री सेट थ्योरी, जहाँ पर हम लोग finite, countable, uncountable, real number की ऑर्डर और Archimedean property, limit superior, limit inferior, मतलब ये हमारे रियल एनालिसिस कोर्स के पहले दो चैप्टर हैं, chapter number 1 and chapter number 2। Chapter number 1 क्या है, point set and its sets and its property, और सेकंड है पॉइंट सेट टोपोलॉजी। तो ये दोनों चैप्टर हमारे यहाँ पर अवेलेबल हैं। थर्ड चैप्टर हम लोग क्या करवाते हैं, सीक्वेंस ऑफ रियल नंबर और सीरीज ऑफ रियल नंबर और उसकी कन्वर्जेंस और उसके लिमिट सुपीरियर, लिमिट इंफीरियर। ये हमारे कोर्स का चैप्टर नंबर 3 है। ये सारे कोर्सेज आप लोगों के साथ यहाँ पर अवेलेबल है। यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस आप लोगों के पास है, Riemann sum and Riemann integrable and improper integral, ये इंपॉर्टेंट है। ये इस बार आप लोगों के पास जैम में भी पूछा गया था, तो आप लोगों को इसकी प्रैक्टिस तो हो ही गई होगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप लोगों के साथ है monotonic function type of discontinuity. जब हम लिमिट कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी करवाते हैं तो वहाँ पर ये टॉपिक बहुत अच्छे से आप लोगों के साथ डिलीवर कर लिया जाता है। मैट्रिक स्पेस, ये टॉपिक आप लोगों के साथ बेहतरीन तरीके से हमारे कोर्स पर अवेलेबल है। SRM academy learning app को डाउनलोड कर सकते हैं या srmacademy.com पर जाकर आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं।
ठीक है। अब अगर मैं आगे की ओर यहाँ पर बात करूँ तो हमारे पास यहाँ पर और क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। हमारे पास यहाँ पर अब आता है लीनियर अलजेब्रा का। ये जो टॉपिक है eigen value, eigen vectors of a matrices, Cayley Hamilton theorem, ये आप लोगों के पास LA linear algebra का टॉपिक यहाँ पर अवेलेबल है। कुछ आप लोगों के पास ग्रुप के ऑप्शन भी अवेलेबल है, group, sub group, normal sub group, quotient group, homomorphism, cyclic group, ये सारा साइलो थ्योरम तक, ये सारा का सारा हम लोग अपनी ग्रुप थ्योरी की क्लासेस में करवाते हैं, जो हम लोग अपने जैम एग्जाम में भी यही टॉपिक करवाते हैं और MSc entrance के कोर्स में भी यही टॉपिक आप लोगों के पास अवेलेबल है। एक्स्ट्रा जो है रिंग थ्योरी है, रिंग थ्योरी के अभी आप लोगों के साथ लेक्चर्स चल रहे हैं। रिंग थ्योरी आप लोगों के साथ ऋषभ सर ले रहे हैं। I think आज जो लेक्चर है वो आप लोगों के साथ 17th live lecture आप लोगों के साथ अवेलेबल होने वाला है, ठीक है। Similarly vector space, sub space, linearly dependent basis, dimension, ये सारा का सारा टॉपिक आप लोगों का लीनियर अलजेब्रा का है और ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट, बड़ा ही प्यारा टॉपिक है। इसके अलावा आप लोगों के पास होती है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन और होती है आप लोगों के पास पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन और न्यूमेरिकल एनालिसिस। दोनों ही टॉपिक आप लोगों की बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ईजी टॉपिक है। आप लोग इनको स्किप करे बिना भी, स्किप नहीं करना है, मेरा कहने का मतलब है स्किप नहीं करना है। DU का तो सिलेबस ही बेचारा बहुत ही थोड़ा सा है, ठीक है। और यहाँ पर ये देख सकते हो, ये ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के ऊपर ही पूरी की पूरी बातचीत यहाँ पर दी हुई है। Existence and theorem, existence and uniqueness of the solution of the initial value problem of the first order ordinary differential equation, singular solutions के ऊपर बात है, general theory of homogeneous and non homogeneous linear differential equation, variation of parameter, है ना, Sturm Liouville problem and Green function. ये जो स्टर्म लियोवली प्रॉब्लम और ग्रीन फंक्शन है, ये आप लोगों के पास दो टॉपिक जो हैं वो एक्स्ट्रा है, जैम टॉपिक से दो टॉपिक आप लोगों के थोड़े से एक्स्ट्रा हैं, ठीक है। अगर मैं आगे बात करूं आप लोगों के पास नेक्स्ट जो है यहाँ पर, this is the partial differential equation, Lagrange and Charpit method to solve the first order partial differential equation, है ना। उसके बाद Cauchy problem, first order partial differential equation, classification of first second order partial differential equation, heat wave and Laplace equation, ये सारे टॉपिक हम लोगों ने पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन हमारी चल रही है लाइव बैच के अंदर। लाइव बैच के अंदर आप लोगों को ये सभी टॉपिक करवा लिए जाते हैं। अभी न्यूमेरिकल एनालिसिस आप लोगों का पूरा का पूरा लाइव बैच में पूरा कंप्लीटली अभी होना है। ये टॉपिक आप लोगों का न्यूमेरिकल एनालिसिस है। इसकी पीडीएफ आप लोगों को, इस ऑफिशियल सिलेबस की पीडीएफ हमारी ऐप पर आप लोगों को मिल जाएगी। ऐप का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है। अदरवाइज आप लोग srmacademy.com पर जाकर भी इसको यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के ऊपर बात करूँ तो मैं यहाँ पर इसको ले चलता हूँ एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पर। तो ये हमारे कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं। एक मिनट में अपनी वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पर ओके जी, तो मैं यहाँ पर ले आता हूँ अपने आप को ताकि आप लोगों को मैं दिखा पाऊँ। ये देखो, ये हमारे क्वेश्चंस हैं। ये देखो यूक्लिडियन डोमेन, ये आप लोगों का रिंग का क्वेश्चन है, है ना, ये आप लोगों का रिंग का क्वेश्चन है। टोटल आप लोगों के पास 50 क्वेश्चंस आते हैं। टोटल आप लोगों के पास 50 क्वेश्चंस आते हैं। एक क्वेश्चन आप लोगों का 4 मार्क्स का होता है अगर आप लोगों ने ठीक करा, और -1 आप लोगों का नेगेटिव मार्किंग है for MSc mathematics entrance examination. Total 50 question आप लोगों को मिलते हैं। 2 आवर्स का ये आप लोगों का एग्जाम होता है। 2 आवर्स का ये एग्जाम होता है। आप लोग देख सकते हो बहुत ही इजी क्वेश्चन जो हैं पूछे जाते हैं, आप लोग बड़ी आसानी से इनको सॉल्व वगैरह यहाँ पर कर सकते हैं। ये आप लोगों का I think है, ये क्वेश्चन आप लोगों का रिंग थ्योरी का क्वेश्चन है। उसके बाद ये भी इंटीजर्स का है, मतलब नंबर थ्योरी का क्वेश्चन है ये वाला भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का एक ग्रुप से है, अ ग्रुप ऑफ ऑर्डर 385 है ना, साइलो पैकेज का ये थ्योरम का क्वेश्चन है। बहुत ईजिली मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस से करवाए हुए हैं। आप लोगों को टोटल पिछले 10 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हमारी SRM academy learning app पर मिल जाएंगे, आप लोग जाकर उन्हें एक्सेस कर सकते हैं। SRM academy library का ऑप्शन आप लोगों को वहां पर सर्च करना है। जैसे ही आप लोग SRM academy library को सर्च करेंगे आप लोगों को मिल जाएगा। चलिए आप लोगों को एक बार मैं srmacademy.com पर भी ले जाता हूँ। तो मेरे पास है यहाँ पर srmacademy.com। तो हम लोग अपनी वेबसाइट पर आ चुके हैं। ये रही हमारी SRM academy की वेबसाइट। आप लोग इसकी स्टोर ऑप्शन पर जाएंगे तो पूरे के पूरे कोर्सेज आप लोग जो हैं एक्सेस यहाँ पर कर सकते हैं। तो इन्हीं कोर्सेज के ऊपर मैं यहाँ पर बात कर रहा था कि live batch for DU BHU MSc entrance examination, इस कोर्स के ऊपर मैं बात कर रहा था। ये कोर्स की वैलिडिटी आप लोगों के पास 6 मंथ्स की वैलिडिटी है और ओनली एंड ओनली 3500 रुपीज़ में आप लोगों को ये पूरा का पूरा कोर्स मिल जाता है। इस कोर्स में अभी तक आप लोगों के साथ क्या क्या टॉपिक्स हो चुके हैं वो यहाँ पर हम लोग करिकुलम में जाकर देख लेते हैं। आप लोगों के पास एक एडमिशन फॉर्म होगा, वो आप लोगों ने फिल करना है। सेकंड पर आप लोगों के पास ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप है, जो भी आप लोगों के डाउट होंगे वो आप लोग हमारे से व्हाट्सएप ग्रुप में पूछ सकते हैं। SRM academy library का ऑप्शन है, लाइब्रेरी लिंक है, जैसे आप लोग क्लिक करेंगे लाइब्रेरी पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। और आप लोगों के साथ अभी जो हो चुका है वो लैपलेस और inverse Laplace transformation, sphere, cone, cylinder, ordinary differential equation, ring theory by Rishabh sir. देख सकते हो 15 लेक्चर आप लोगों के साथ रिंग थ्योरी के हो चुके हैं। तो आप लोग जल्दी से जल्दी इनमें जो है एक्सेस ले लीजिएगा ताकि आप लोग जो भी हमारी असाइनमेंट्स हैं और 9 असाइनमेंट्स आप लोगों के साथ यहाँ पर अवेलेबल है। देख सकते हो ordinary differential equation assignment number 1 4 page, assignment number 2 20 page, ये सारी असाइनमेंट्स यहाँ पर अवेलेबल है। Group theory by Rishabh sir, तो ये देख सकते हो ग्रुप थ्योरी भी हमारी यहाँ पर ऑलमोस्ट कंप्लीट यहाँ पर होने वाली है। वेक्टर कैलकुलस के लेक्चर आप लोगों के साथ अभी आने हैं और पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के 4 लेक्चर हो चुके हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि काफ़ी सिलेबस हमारा यहाँ पर हो चुका है। जल्दी हम आप लोगों के साथ बैच 2 की अनाउंसमेंट करने वाले हैं, तो सभी लोग हमारे साथ यहाँ पर जल्दी से जल्दी जुड़ जाइएगा DU MSc entrance examinations के लिए। तो तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और ये हमारा कोर्स था, मैंने आप लोगों को पूरी नोटिफिकेशन के बारे में बता दिया है कि कब से लेकर कब तक आप लोगों के नोटिफिकेशन यहाँ पर आए हैं और कैसे आप लोगों ने फिल आउट करना है और कितनी हमारी यहाँ पर इस MSc entrance examinations के लिए कितनी फीस DU हमसे यहाँ पर चार्ज कर रहा है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर ये वीडियो ज़रूर दें ताकि ये स्टेप बाय स्टेप जो मैंने आप लोगों को हर चीज़ समझाई वो अच्छे से आप लोगों को, आपके फ्रेंड्स को भी समझ में आ जाए। तो तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें, ऑल the very best. अगर आप लोग MSc entrance examination का कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डाउनलोड कर लीजिएगा SRM academy learning app को। अदरवाइज आप लोग हमारी वेबसाइट से भी उस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। srmacademy.com पर जाइए और अपने DU में पढ़ने के सपने को साकार करें। All the very best.